Polar blue parrot ने ब्रीड करी, उनके एग्स वाइट पड़ गए, मेल फीमेल फाइट कर रहे हैं, अनसक्सेसफुली ब्रीडिंग हो रही है और बेबीज़ को सेपरेट कब करें, क्या फीडिंग दे, मेल फीमेल कैसे आइडेंटिफाई करें। तो गाइस ऐसे ही काफ़ी सारे डाउट है, काफ़ी सारे कमेंट हैं मैंने जिनको देखा, तो आज उसी के ऊपर वीडियो होने वाली है। पूरी वीडियो काफ़ी अच्छी और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जो भी एज अ बिगिनर है पोलर ब्लू पैरेट के बारे में, जिनको काफ़ी नॉलेज लेनी है और ब्रीडिंग के बारे में सोच रहे हैं, तो ये वीडियो बेसिकली उनके लिए है। और वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करे, ताकि आपको एक एक चीज़ जब भी पता लगेगी पोलर ब्लू पैरेट के बारे में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए and press the bell icon, ताकि आपको वीडियो का अपडेट पहले ही मिल जाए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइस। तो फर्स्ट डाउट जो कि सबसे ज़्यादा और सब में ज़्यादा लोगों का यही रहता है कि हमारा पेयर ब्रीड नहीं कर रहा, ब्रीड सेट नहीं हो रहा टैंक के अंदर और फाइट कर रहा है। तो एवरीवन, इसका एक कारण होता है ब्रीडिंग करने के लिए, आपको पेयर सेट करने के लिए मैं जो जो बता रहा हूँ आपको ये चीज़ करनी है। आपने देखा होगा कहीं भी प्रोफेशनल ब्रीडर के पास जाना, आप देखना उनके ब्रीडिंग सेटअप कैसे होते हैं। उनका जो ब्रीडिंग पेयर होता है, पहली बात आप अपने टैंक में लाइट बिल्कुल भी ना ऑन करें अगर आप ब्रीडिंग के पर्पज़ से टैंक सेटअप कर रहे हैं तो। कोई भी टैंक हो गया, चाहे एंजल फिश का हो गया, चाहे पोलर ब्लू पैरेट का हो गया, कोई भी हो गया Flowerhorn का, तो ब्रीडिंग सेटअप के अंदर बिल्कुल भी लाइट ऑन ना करें। और बार बार अगर छोटे बच्चे घर के अंदर है तो ऐसा ऐसी जगह टैंक रखिए जहाँ कोई डिस्टर्ब ना कर सके। सब में मेन कारण यही होता है कि काफ़ी लोग आते हैं, देखते हैं, टैंक पे हाथ मारते हैं तो पेयर डिस्टर्ब होता है, स्ट्रेस में चला जाता है। इसकी वजह से है ना थोड़ी बहुत फाइट भी हो जाती है पेयरों के बीच में और ब्रीडिंग भी नहीं कर पाता, उनको डिस्टर्ब हो जाता है। तो ऐसे जगह टैंक सेटअप कीजिए जहाँ कोई कम ही जाए उस रूम में और लाइट बिल्कुल भी ऑन ना रखें। और थोड़ा बहुत हो सके तो उसको है ना किसी चीज़ से कवर कर दीजिए, पेपर वेपर से किसी भी चीज़ से कवर कर दीजिए। और ब्रीडिंग के बाद उसको ऐसी फीडिंग कराइए जैसे कि टेट्राबाइट्स हो गए, ब्लड वॉर्म्स हो गए, कुछ ऐसी हाई प्रोटीन डाइट दीजिए उसको, ताकि उसके बेबीज़ जल्दी ग्रोथ हो और उनकी ब्रीडिंग नेक्स्ट जल्दी ही चालू हो। तो आपको उम्मीद करता हूँ आपको पहला डाउट सबको क्लियर हो चुका होगा। एंड सेकंड डाउट सबका यही रहता है एवरीवन की हमारी फिशेस ने बेबीज़ बेबीज़ आ गए हैं फिशेस के, तो उनको सेपरेट कितने टाइम बाद कब सेपरेट करा जाए उनको। तो मैं आपको बताता हूँ, एक पोलर ब्लू पैरेट का जो कि मेरे को जितना एक्सपीरियंस है वन वीक लग जाता है हैचिंग होने में। तो आप कम से कम पंद्रह से बीस दिन तक बेबीज़ को बिल्कुल भी टच ना करें, ना वाटर चेंज करें, ना कुछ भी करें, नहीं तो यही कारण होता है बहुत सा फीमेल अपने बेबीज़ को खा जाती है, वाटर चेंज करते हैं बहुत से लोग और प्रॉब्लम भी काफ़ी सारी देखने को मिलेगी। मेरे अकॉर्डिंग आप कम से कम वन मंथ बिल्कुल भी सेटअप को चेंज ना करें, बिल्कुल भी टच ना करें, कुछ भी ना करें, खाली फीडिंग कराइए। फीडिंग में आपको क्या देना है, नेक्स्ट स्टेप फीडिंग में आप ऐसा फूड दीजिए जैसे कि आप कोई भी फिश फूड है आप पे ऑप्टिमम है या कुछ भी है, तो आप उसको क्रंच कर लीजिए एकदम चूरा करके और उसमें थोड़े बहुत ब्लड वॉर्म डाल के उसका चूरा करके दीजिए। और नेक्स्ट अगर आपको बेबीज़ को जल्दी ही ग्रो करना है, आप सब में बढ़िया ब्राइन श्रिम्प्स दीजिए। ब्राइन श्रिम्प से अच्छा कोई फूड नहीं है बेबीज़ के लिए। नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं एवरीवन। तो आपने देखा होगा कि एक टैंक सेटअप में कितने पेयर रख सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग आप पोलर ब्लू पैरेट फिश का इतना बड़ा साइज़ नहीं हो पाता, तो आप कम से कम वन फीट का टैंक होना चाहिए आपके पास अगर आप ब्रीडिंग कराने की सोच रहे हो तो। वन फीट का टैंक मान के चलो एक पेयर के लिए। अगर आप जैसे कि काफ़ी सारे पेयर इकट्ठा क्वांटिटी में रखना चाहते हो तो आप कम से कम उसमें पाँच से छः पेयर आराम से इजीली रख सकते हो। और फीडिंग की बात करें तो मैंने आपको फीडिंग का बता ही दिया है, टेट्राबाइट्स दे सकते हो, ब्लड वॉर्म्स दे सकते हो, ऑप्टिमम का थ्री इन वन दे सकते हो। ये सारे बेस्ट फूड है फिशेस के लिए। और गाइज़ अगर मैं इसके टेम्परेचर की बात करूँ तो ब्रीडिंग के लिए कौन सा टेम्परेचर ज़्यादा बेटर होता है फिशेस के लिए, पोलर ब्लू पैरेट के लिए। मैं ब्रीडिंग की बात करता हूँ तो आप सब में पहले पीएच लेवल का ध्यान रखिए। जो पोलर ब्लू पैरेट का पीएच लेवल को मेंटेन कीजिए करे, और उसका जो वाटर है आप हर दो दिन के अंदर twenty thirty fifty percent water change करके रखिए, उसके अंदर मेडिसिन डाल के यू, डाल के यूज़ करो। तो यही चीज़ होती है, आप अगर आप जितना अच्छी तरह है ना आप उसको एनवायरनमेंट दोगे ना उतनी जल्दी और उतनी ही अच्छी ब्रीडिंग करेगी पोलर ब्लू पैरेट। तो गाइस नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं अब हम कि हमारे जो फिशेस पोलर ब्लू पैरेट ने एग्स दिए, काफ़ी लोगों के कमेंट होते हैं कि हमारे एग्स हैच नहीं हो पा रहे, हम क्या करें, हम प्रॉब्लम है, काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं। तो एवरीवन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ जो कि पोलर ब्लू पैरेट की फीमेल्स एग्स देती है उसमें वाइट एग क्यों पड़ जाते हैं। आप सामने देख सकते हो स्क्रीन में, इसमें काफ़ी सारे वाइट एग्स पड़ चुके हैं। तो गाइज़ ये एक नेचुरल प्रोसेस है, इसको हम इनफर्टाइल एग्स बोलते हैं, जो कि ये ख़राब हो जाते हैं, नेचुरली है ये चीज़, इसमें हम कुछ नहीं कर सकते, बट हम इसको थोड़ा बहुत रोक भी सकते हैं। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ मैं, ये एक्चुअली ये मैंने अपने ऊपर, ये मैंने अपने घर के अंदर जो मेरे पास टैंक है, मैंने खुद एक्सपेरिमेंट करा है इस चीज़ का। मेरे पास दो टैंक सेटअप है, और एक में मैंने एक mail फीमेल डाला था, एक में एक mail फीमेल, दोनों ने ब्रीड करी थी। मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ आपके साथ। तो एक को मैंने गाइस कवर कर दिया था, बिल्कुल कपड़े से बिल्कुल कवर कर दिया था एक सेटअप को, और एक को मैंने ऐसी नॉर्मली रखा था। तो दोनों ने एग्स दिए थे, बट एक जिसको मैंने कवर करा था, आप यकीन नहीं मानोगे, उसके 99% एग्स हैच हो गए कंप्लीट, और जिसको मैंने नहीं कवर करा था उसके 40 टू 50% ही एग्स हैच हुए। तो ये चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपकी फ़ीमेल एग्स दे रही है, पहली बात तो एग्स वाइट पड़ रहे हैं, इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता। आप ब्लू मेडिसिन डालो, वाटर चेंज करो। एंड सेकंड चीज़ मैं बताता हूँ, उस पेयर को बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत करो। ये इनफर्टाइल एग्स होते हैं, ये नेचुरली प्रोसेस है, ये खुद ही एग्स वाइट पड़ जाते हैं, इसमें कोई कुछ नहीं। अगर फिर भी आपको लगता है तो आप उस चीज़, उस टैंक को, अगर आपके टैंक में जिसने भी पोलर ब्लू पैरेट ने एग्स दिए हैं, आप उसको कवर करने की कोशिश करो कपड़े से, न्यूज़पेपर से, कम से कम 10 दिन तक उसको ऐसा छोड़ दो कि आपके पास टैंक है ही नहीं बिल्कुल भी। आप भूल जाओ उस टैंक को। आप फिर एक, एक ब्रीडिंग के बाद दूसरी ब्रीडिंग, ब्रीडिंग पे ट्राई करना, बट आपको 100% रिजल्ट मिलेगा। ये मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूँ, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, मेरे को रिजल्ट मिला है इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप देख सकते हो इसके एग्स है ना, मेरे पास 50% एग्स वाइट पड़ चुके हैं। मेरे कितनी बार मेरी ब्रीडिंग, मैंने फिशेस की ब्रीडिंग कराई है, बट मैंने वीडियो नहीं डाली इस चीज़ के ऊपर कि मेरे कहीं कई बार कई टाइम मेरे 100% एग्स वाइट पड़ चुके हैं, एक भी बेबीज नहीं निकलता। तो इसमें कुछ नहीं कर सकते, बट इसको आप थोड़ा बहुत रोक भी सकते हो, ट्राई कर सकते हो। एक ब्रीडिंग के बाद दूसरी ब्रीडिंग में ट्राई कर सकते हो। उस टैंक को आप कवर करने की कोशिश करो एकदम, और बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत करो, खाली फूड डालो बस और उसको कवर कर दो एकदम। और उसको 10 से 12 दिन बाद देखना आपके ज़्यादा से ज़्यादा एग्स हैच हो चुके होंगे।
हम फोर वेज पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं body shape, vent shape, tail and colours, कि काफ़ी इजी हो जाता है इन चीज़ों से, आपको इजी होगा शॉप पे कहीं भी जाके आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। ये आपको मेल है, मेल का फिन्स एंड बॉडी शेप काफ़ी बड़ा होता है फीमेल के कंपैरिजन में, फीमेल काफ़ी छोटी होती है। ये आप दिख रहे हो स्क्रीन पे फीमेल है। एंड मेल के जो फिन्स होते हैं इस पर रेडिश कलर होता है, इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो एकदम इजी वे पे। एंड फीमेल के फिन्स पे ब्लूइश कलर होता है, इससे भी आइडेंटिफाई कर सकते हो कि ये फीमेल है। एंड ये काफ़ी इजी पॉइंट है कि आप फीमेल आइडेंटिफाई कर सकते हो। फीमेल के स्टमक पे हमेशा रेडिश होता है गाइज। और नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं हम मेल एंड फीमेल की वेंट शेप। मेल का वेंट शेप we होता है और फीमेल का होता है यू. इससे आप बहुत इजी पता लग जाएगा आपको मेल एंड फीमेल है। ये देख रहे हो आप एकदम, ये मेल है एंड ये काफ़ी थिन एकदम पतला होता है shape, and female U shape की होती है।
इससे भी आप पता लगा सकते हो कि ये फीमेल है। एंड गाइस अब मैं आपको बताता हूँ कुछ अपना एक्सपीरियंस। तो गाइस मेल और फीमेल में ना, फीमेल मेल से छोटी होगी, मेल बड़ा होगा और मेल के फिन्स भी काफ़ी बड़े होते हैं, फीमेल के इतने बड़े फिन्स नहीं होते। और सब में इजी स्टेप बताता हूँ, आप वेंट शेप पता लग गया, गया होगा आपको। फीमेल के हमेशा यू टाइप की वेंट शेप होती है, इससे भी आप पता लगा सकते हो ये फीमेल है। एंड सब में इजी वे पे आपको बताऊं तो फीमेल के पेट पे जो होता है एकदम रेड होता है, उससे पता लग जाता है कि ये फीमेल है। बस यही था गाइज वीडियो में। तो जो वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना।